प्रोनाउंसिएशन, इसका क्या, इसका मीनिंग है हम किसी भी वर्ड को कैसे प्रोनाउंस करते हैं, बोलते कैसे हैं, ठीक है। इसका पार्ट है A syllable is a smallest unit of a word with a single sound. Syllable कहते हैं जो हम जोड़ करते हैं, जोड़ तोड़ करते हैं इंग्लिश के वर्ड्स में। जैसे हम उर्दू में करते हैं ना, अलिफ मद्दा बे आब या अलिफ मद्दा पे अलिफ पा आपा, इसी तरह हम इंग्लिश के वर्ड्स में सेलिबल्स करते हैं, ठीक है। सेलिबल्स ये देखिए मैंने उर्दू में भी यहाँ पे लिखा हुआ है, किसी वर्ड को पार्ट्स में डिवाइड करके पढ़ना जो है उसको सेलिबल कहते हैं। पार्ट्स में कैसे डिवाइड करना है ये मैं आपको समझाती हूँ। Read the following words aloud, in words को ऊंचा पढ़ना है, ऊंची आवाज़ में पढ़ना है। एंड आइडेंटिफाई, और आइडेंटिफाई करें देयर सेलिबल्स, इनके सेलिबल्स मीन्स के ऊंची आवाज़ में पढ़ के सेलिबल्स जो हैं उनके फाइंड करने हैं। वर्ड है call, bite, football, climate, beautiful. अच्छा, इसके तो उन्होंने पार्ट दिए हुए हैं कि कैसे कैसे डिवाइड करना है, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि हमने इसको कैसे रीड करना है। <clears throat> जैसे मैं हम उर्दू में वर्ड पढ़ते हैं ना, और हमारे पास शरारती नौ जहाँ पे आ जाते हैं वहीं पे हमने वर्ड्स को तोड़ देना है होता है। इसी तरह इंग्लिश में जहाँ पर हमारे पास वाउल्स आ जाते हैं, वाउल लेटर्स आ जाते हैं, वहाँ पर हमारा वर्ड्स जो है वो टूट जाता है। लेकिन जहाँ पर टू वाउल इकट्ठे आएँ तो टू वाउल मिलकर एक नई साउंड पैदा करते हैं, ठीक है। जब टू वाउल्स इकट्ठे आ जाएं उनको हमने नहीं तोड़ना। टू वाउल्स मिलकर कभी लॉन्ग, कभी शॉर्ट और कभी एक नई साउंड प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। इसी तरह जब लास्ट पे ई आ जाता है तो वो ई साइलेंट हो जाता है, ई को भी हमने नहीं तोड़ना होता है। ये देखिए हमारे पास वर्ड है कॉल, ए आया था इसमें, सिंगल ए वाउल है तो इसका वन सेलिबल है कॉल, ठीक। यहाँ पे बाइट, टू सेलिबल्स हैं, बाइट, बाइट, ठीक, टू सेलिबल्स आ गए इसके। नेक्स्ट फुटबॉल, अब देखें यहाँ पर टू हमारे पास वाउल्स आ गए, हमने यूं नहीं करना कि फू ऊट, ठीक है, इसको अलहदा तोड़ना नहीं है। जब टू वाउल्स आ जाने हैं तो उन्होंने इकट्ठे मिलकर लॉन्ग या शॉर्ट साउंड प्रोड्यूस करनी है जब सेम होंगे, ठीक है, मींस के डबल ओ आ गया। जब सेम टू वाउल्स होंगे तो उनकी जो साउंड है वो शॉर्ट या लॉन्ग हो जाएगी इकट्ठी। इसको हमने तोड़ना नहीं है। फुट, सेकंड वाली बॉल, फुट बॉल। इसी तरह next C L I I जहाँ पे आ गया वहीं हमने इसको ब्रेक कर दिया। Cli M A T E mate, E end पे आया तो ई हमारे पास कोई साउंड नहीं दे रहा, ये साइलेंट है। लास्ट पे ई मोस्टली साइलेंट होता है। क्लाइमेट, टू सेलिबल्स आ गए। अब आ गया ब्यूटीफुल। अब ये देखें यहाँ पर हमारे पास है टू वाउल्स, बट दोनों डिफरेंट हैं, ई और ए अलहदा अलहदा हैं। यहाँ पर दोनों वाउल फुट में सेम थे, ठीक है, तो उन्होंने शॉर्ट या लॉन्ग साउंड प्रोड्यूस करनी थी, तो यहाँ पर शॉर्ट साउंड आई फुट, और यहाँ पे ब्यूटी आया, हमने इसको ब्यू पढ़ना है। ब्यू कैसे पढ़ना है हमने, ई की साउंड और है, ए की और है, दोनों साउंड अलग अलग हैं। लेकिन जब टू वाउल्स इकट्ठे आ जाएं तो हमने फर्स्ट साउंड को फोकस करना होता है, फर्स्ट वाउल को हमने बोदर करना होता है और इसी की हमने साउंड प्रोड्यूस करनी होती है। लेकिन समटाइम्स दोनों वाउल्स मिलकर एक नई साउंड प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन जब दोनों मिलकर नहीं करते हैं साउंड प्रोड्यूस तो फोकस हमने फर्स्ट वन को करना होता है, ज़ोर हमने पहली पे देना होता है, ठीक है। जैसे ब्यूटी, बी यू, ठीक है, बी ई की साउंड आ रही है ना, ई बी यू, ए की ए, हम ए तो नहीं ना कर रहे, दोनों की मिलके बी बन गया, ठीक है, बी लॉन्ग। और जब यू आ गया तो यू अपनी अलहदा साउंड दे रहा है, बी यू, ठीक है, B U, T I T beauty, T I अलहदा साउंड दे रहा है। यहाँ पे तीन वाउल मिल गए तो तीनों एक ही साउंड में जाएंगे, B U T F U L full, beautiful. ये हमारा सेलिबल्स हैं, हम लफ्ज़ों को या वर्ड्स को कैसे जोड़ तोड़ करके इंग्लिश में पढ़ते हैं।